भाई ना कोई प्रिजर्वेटिव, ना कोई कलर और ना ही कोई सिरके, इतना आसान कि कोई भी इसे बना ले। आम का ऐसा अचार चले साल भर, ना खराब होने का डर, ना ही धूप में सुखाने का झंझट। आप सोचेंगे पहले क्यों नहीं पता, इसे एक बार बनाओ साल भर रखो।
सबसे पहले आपको आम को अच्छा से धो लेना है। धो लेने का बाद इसको पोंछ लेना है। सूखा कपड़ा में पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। उसके बाद आपको पील कर लेना है। मैं यहाँ एक एक किलो आम ली हूँ और यहाँ आपको ले लेना है कद्दूकस। कद्दूकस का जो मोटा वाला कद्दूकस है ना, उसको आपको लेना है। वो जो पतला वाला है उसको नहीं लेना है। इसमें आप कद्दूकस कर लीजिए धीरे धीरे। तो ये कद्दूकस करने का टाइम मेरे को थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था क्योंकि आम का साइज़ थोड़ा बड़ा था, तो इसलिए मैं आम को काट ली हूँ स्लाइस में।
इस तरह से आपको सारे आम को कद्दूकस कर लेना है। मैं एक प्लेट का ऊपर रख के कद्दूकस कर ली हूँ और देखिए सारा हो गया है कद्दूकस। अब इसे एक वही कढ़ाई में मैं रखूँगी क्योंकि ये कढ़ाई में ही मैं बनाने वाली हूँ। आप कोशिश करें जिसमें आप बनाओगे ना उसी में आप रखते जाओ, कद्दूकस करते जाओ, रखते जाओ। तो सारे मेरा कद्दूकस हो गया है, कढ़ाई में सारे उठा दी हूँ और देख लीजिए ये कैसा बन गया है कद्दूकस होके। अब इसमें हम डालेंगे मसाला। तो मसाला में सबसे पहले हम चीनी डालेंगे। तो एक किलो आम में मैं यहाँ साढ़े छः सौ ग्राम करीब चीनी ली हूँ।
देखिए आप यहाँ चीनी का क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हो। आपका आम कितना खट्टा है, कितना कम खट्टा है, ज़्यादा खट्टा है, वो हिसाब से आप चीनी का क्वांटिटी बैलेंस करें, ठीक। तो अब यहाँ थोड़ा सा मैं नमक दी हूँ टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए और ढेर सारा यहाँ साबुत जीरा डालेंगे। तो यहाँ करीब लगभग मैं तीन चम्मच साबुत जीरा डाल दी हूँ। अब यहाँ मैं डालूँगी एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च का पाउडर ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि ये थोड़ा सा तीखापन इसमें आए टेस्ट को बैलेंस करने के लिए एक चम्मच मैं डाली हूँ। अगर ज़्यादा डाल देंगे तो ये ख़राब लगेगा, टेस्ट आपको अच्छा नहीं लगेगा।
यहाँ मैं एक चम्मच होल स्पाइसेस ली हूँ। इसे पाँच फोड़न का नाम से भी जानते होंगे आप। तो इसमें रहता है कलौंजी, मेथी, सौंफ। इसे हम थोड़ा दरदरा कूट लेंगे, ये ऑप्शनल है, आप नहीं भी चाहे तो नहीं भी दे सकते हो, लेकिन ये देने से टेस्ट थोड़ा सा इन्हेंस होता है। तो इसे दरदरा मैं कूट ली हूँ और इसमें डाल दी हूँ। अब हम इसको चूल्हा में बिठा दी हूँ गैस का ऊपर और गैस का फ्लेम यहाँ हाई रखना है आपको और धीरे धीरे आपको चलाना है। लीजिए देखिए मेरा कढ़ाई छोटा पड़ गया है यहाँ। आपको थोड़ा सा बड़ा कढ़ाई लेना है। यहाँ मेरे को थोड़ा सा बड़ा साइज़ का लेना था, ये मैं गलती कर दी हूँ। आप कोशिश करें जिसमें बनाएंगे थोड़ा सा बड़ा साइज़ में हो ताकि आपका करछी चलाने में थोड़ा सा सुविधा हो। यहाँ मेरे को करछी चलाने में मुश्किल हो रहा है, आप देख पा रहे हो मैं मुश्किल से इसको चला रही हूँ। और कोई बात नहीं, थोड़ा सा धीरे धीरे इसको चलाने का बाद ये अपने आप चीनी पिघल जाएगा, आम भी अपना पानी छोड़ देगा और धीरे धीरे पिघलते पिघलते देखिए थोड़ा सा कम लगेगा आपको।
तो दोस्त आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप पहले बार मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और यहाँ तक आप मेरा वीडियो को देख चुके हो तो वीडियो को एक लाइक और अपना दोस्तों में शेयर करने मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे छोटे-छोटे टिप्स के साथ मैं रेसिपी शेयर करते रहती हूँ। तो लीजिए यहाँ पर सारे इसका जितना पानी निकला था और ये जो पिघल गया था चीनी वो सारे सूख गया है। आप इतना टाइम आप गैस का फ्लेम धीमे कर दे और दो चार बार इसे चलाए। देखिए इसे ज़्यादा पका लेने से ये कड़क हो जाएगा एकदम, तो उतना नहीं पकाना है। आप जस्ट इसको ये चिपचिपापन रहेगा इतना टाइम आप इसको छोड़ देंगे, गैस बंद कर। देखिए मैं उठा के देख दे रही हूँ, ड्रॉप ड्रॉप होके गिर रहा। इतना टाइम आप गैस बंद कर दीजिए और इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए। अब ये ठंडा होने में काफ़ी टाइम लगेगा, तो इसलिए मैं क्या करूँगी, इसका ऊपर एक नेट रख दूँगी और नेट रख देने के बाद इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी।
अब आपको इस तरह से एक कांच का कंटेनर ले लेना है और इसे अच्छा तरह से धो के सुखा लेने का बाद सूखा कपड़ा में पोंछ लेना है। अब अचार ठंडा हो जाने से इसमें आप धीरे धीरे भर दीजिए और इसे आप रोटी, पराठा, पूरी के साथ खा सकते हो।
तो है ना ये बनाना कितना आसान और इसमें ज़्यादा मसाला भी नहीं पड़ता है और ये साल भर रहता है, ख़राब नहीं होता, धूप में डालने का कोई झंझट नहीं है। आप आराम से इसको रख दीजिए। तो इसे आप बनाइए और मुझे फीडबैक दीजिए आपका कैसा बना है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और अपना दोस्तों में शेयर कर दीजिए और पहले बार चैनल पे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसा छोटी छोटी टिप्स के साथ मैं रेसिपी शेयर करते रहती हूँ, तो आने वाला रेसिपी सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगा।
मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ, तब तक आप खुश रहे। अल्लाह हाफिज़।